हेलो एवरीवन, तो अभी हम यहाँ पर बात करने वाले हैं E C S T ten Barcelona में होने वाले आज के दूसरे मुकाबले की। सबसे पहले तो भाई सभी को सॉरी है क्योंकि मैं पहले मुकाबले का अपडेट नहीं दे पाया। क्यों नहीं दे पाया? नेट नहीं चल रहा था, नेट की दिक्कत की वजह से यहाँ पर आपको मैं नहीं दे पाया। अभी भी ऊपर आप देखोगे ना तो स्पीड देखो भाई कितनी कम आ रही है। वो ये खुलेगा, ये मतलब ड्रीम इलेवन ही नहीं खुल रही थी मेरी तो, तो इस वजह से दिक्कत हो रही थी। अभी यहाँ पर देखो आ तो गया है नेट, अब देखते हैं मतलब कब तक चलता है कब तक नहीं चलता है। एंड में चल जाए वो बहुत बड़ी बात है, वो ही चीज़ है इंपॉर्टेंट। तो अभी तो चलो वीडियो नहीं भी डलेगी उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, बना रहा हूँ, देखते हैं डलती है कितनी देर तक डलती है नहीं डलती है। अब यहाँ पर बार्सिलोना की अगर हम बात करें तो Barcelona Gladiators का इतना बढ़िया टूर्नामेंट नहीं गया है। Minhaj का सिर्फ और सिर्फ एक मैच ये हारे हैं, अभी दूसरा मैच चल ही रहा है। बहुत बढ़िया मैच था, ग्रैंड लीग के लिए मैंने ज्वाइन भी करी थी ग्रैंड लीग। अब यार वो चेंजेस करने से दो नए प्लेयर आए आए थे playing 11 में, वो चेंजेस करने थे, वो चेंजेस ही नहीं कर पाया, तो दिक्कत ही हो गई वहाँ पर। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप कहीं सोच रहे होंगे पिछली बार भी तूने बोला था भाई तू देगा अपडेट, तूने दिया ही ना। अब वही वाली बात है ना, देखो नेट चल रहा है, अब ठीक ठाक चल रहा है, तो देखते हैं अब एंड में आपको अपडेट पक्का ही पक्का प्रोवाइड करवाऊंगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करें Barcelona Gladiators और क्या कर रही हैं टीम्स अभी के लिए, एटी सेकेंड मुकाबला है टूर्नामेंट का। Barcelona Gladiators Minhaj के बीच में मुकाबला होता हुआ दिखेगा आपको। तीन बजे आपको ये मैच लाइव देखने को मिलेगा। नीचे आपको अगर आप देखो तो भैया जब ये पिछली बार खेले थे तब Minhaj आराम से जीत कर आ गई थी Barcelona Gladiators के खिलाफ, और ग्लैडिएटर का टूर्नामेंट इतना बढ़िया गया ही नहीं है। अब यहाँ पर वेदर रिपोर्ट की अगर आप बात करो, 25% चांसेस हैं रेन के। पहले मुकाबले मैंने आपको बताया था 12% है, दूसरे मुकाबले में 25% है और 16 डिग्री सेल्सियस आपके पास टेम्परेचर रहने वाला है। pitch report की अगर हम बात करें तो बैट्समैन फेवरेबल पिच है, आपको पता है स्टार्टिंग से बैट्समैन ही बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। ड्यू एक फैक्टर हो सकता है बट अभी के लिए नहीं है, मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि अ, अभी अगर मैं देखूँ ना जो लाइव पिक्चर्स आ रही हैं उसमें थोड़ी बहुत धूप है, मतलब इतना नहीं है कि बिल्कुल ही अ, बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो गई है या बहुत ज़्यादा क्लाउडी हो गया है। एक बार मैं दोबारा से देख लेता हूँ वैसे कि क्या चल रहा है अभी के लिए। हाँ तो वो ये है, मतलब धूप भी नहीं है बट वैसा भी कुछ नहीं है कि हाँ आपको बहुत ज़्यादा ड्यू देखने को मिल जाएगी या वैसा कुछ, तो वो चीज़ आप देखकर चलना। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 102 रन जो पिछले पाँच मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। अब रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग तीन बार चेस करते हुए टीम जीती है, दो बार यहाँ पर हारी है। अब Minhaj अभी अभी अपना पहला मुकाबला खेल रही है, उसमें असजद ने कुछ नहीं करा है, बट इस मुकाबले में असजद एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। क्यों रहने वाला है असजद बट इंपॉर्टेंट? क्योंकि सामने वाली मतलब Barcelona Gladiators की टीम इतनी बढ़िया टीम नहीं है। Minhaj के खिलाफ अपना आखिरी मुकाबला हार कर ही आए हैं, सात रन से मुकाबला हारे हैं, पर इनके बॉलर्स ने बढ़िया परफॉर्म करता है। एस नज़ीर की अगर मैं बात करूं, उन्नीस रन की इसने पारी खेली, उसके बाद यहाँ पर ए तैमूर ने बारह रन की पारी खेली, उसके बाद यहाँ पर टीउल रहमान ने ग्यारह रन की पारी खेली, अरसनाल मोहम्मद ने दो रन की पारी खेली है पिछले मुकाबले में, और यही इनका हेड टू हेड भी है इसी टीम के खिलाफ।
अरसनाल यहाँ पर यूसुफ की अगर आप बात करो, बीच के दो मुकाबलों में विकेट लेकर गया, बट आपको बॉलिंग करवा कर दे रहा है तो इज़ अ गुड पिक, आप आराम से ट्राई कर सकते हो। बाबर यहाँ पर बसरत हैं, आठ रन के साथ एक विकेट, बढ़िया परफॉर्मेंस इसकी रही है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास हरून सलीक ने आठ रन की पारी खेली है, आराम से हरून सलीक को आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ईसानुल्लाह असजद आपके पास है, दो विकेट इसने लटकाई हैं पिछले तीन मुकाबलों में, बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर गया है। मेरे हिसाब से ये प्लेयर आपकी टीम में होना चाहिए, इसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है। मैंने मैं इसी प्लेयर को लेकर गया हूँ, मैं ट्यूल रहमान को नहीं लेकर गया हूँ, मैं इसी प्लेयर को लेकर गया हूँ। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास अली रज़ा आपके पास है, दो विकेट, एक विकेट और एक विकेट। उसके बाद यहाँ पर नदीम मोहम्मद आपके पास है, दस रन की पारी इसने खेली। उसके बाद अगर आप नीचे आओगे बॉलिंग सेक्शन में, बॉलिंग सेक्शन में एहसानुल्लाह असजद आपके पास हैं, दो विकेट इसने झटकाई है। नदीम आपके पास हैं, इसने स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई बट ज़्यादा कुछ करा नहीं है। उसके बाद अगर मैं बात करूं मोहम्मद उमर आपके पास है, ज़ीरो ज़ीरो विकेट। उसके बाद अगर आप देखो तो भैया अली रज़ा आपके पास है, एक विकेट इसने झटकाई है। बाबर बसरत ने एक विकेट चटकाई है। ये चीज़ देखकर चलना है। डेथ में आकर बॉलिंग यहाँ पर असनाल यूसुफ ने करवाई है पिछले मुकाबले में। यहाँ पर टीम ने ज़्यादा जल्दी परफॉर्मेंस कर ली थी। फिर उसके बाद असनाल यूसुफ यहाँ पर भी डेथ में बॉलिंग, असनाल यूसुफ यहाँ पर भी डेथ में बॉलिंग। तो एक कंसिस्टेंट प्लेयर जो डेथ में बॉलिंग करवा रहा है वो है भैया असनाल यूसुफ, आराम से ट्राई कर सकते हो। Minhaj की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर असजद भट्ट तो आउट हो गया है, बट अभी ओपन जो कर रहा था वो कर रहा था भैया उवैस अहमद असजद भट्ट के साथ, और उवैस अहमद ने आठ रन की पारी खेली है अभी के लिए। उस्मान मुश्ताक खेल रहा है अभी आपके पास, उस्मान मुश्ताक ने एक ही रन करा है अभी के लिए। अब नीचे अगर आप आओगे यहाँ पर जफ़र हैं, जफ़र इकबाल आपके लिए देखो एक ऑब्वियस सी पिक है। बैटिंग सेक्शन में आपके पास ना कुछ ही प्लेयर्स हैं जिन्हें आप ले सकते हो, और उसमें से एक ही है जो आपके पास बहुत बढ़िया ऑप्शन रहेगा। खालिद महमूद आपके पास है, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और यहाँ पर दो जीरो रन के साथ दो विकेट। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास डब्ल्यू बसरत ऑलराउंडिंग नहीं, ये बैटिंग सेक्शन में प्लेयर है, ये ज़्यादा बढ़िया नहीं कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर यसीन जावेद आपके पास है, बढ़िया पिक है, तीन विकेट चटकाई है, सामने वाली टीम इतनी बढ़िया नहीं है। और आखिरी मुकाबला शायद, हाँ आखिरी मुकाबले में तो तीन विकेट चटका कराया है इसी टीम के खिलाफ, तो बढ़िया परफॉर्मेंस रही है, आराम से ट्राई कर सकते हो। आमिर हमज़ा आपके पास है, हमज़ा ने पिछले मुकाबले में तीन विकेट चटकाई है इसी टीम के खिलाफ। उसके बाद अगर मैं बात करूं ज़काउल्लाह दो विकेट, उसके बाद यहाँ पर आमिर शहजाद ने तीन विकेट हॉल करा था, वो मतलब इसका तीसरा जब मुकाबला था तब की बात है। उसके बाद यहाँ पर मोहम्मद यूनीब ने एक विकेट चटकाई है। नीचे अगर आप देखो तो भैया आपके पास यहाँ पर ज़काउल्लाह बढ़िया प्लेयर है, यहाँ पर इसी टीम के खिलाफ दो विकेट चटकाई है। यसीन जावेद ने इसी टीम के खिलाफ तीन विकेट चटकाई है। खालिद महमूद ने इसी टीम के खिलाफ दो विकेट चटकाई है। नीचे अमर शहजाद आपके पास हैं और उसके बाद यहाँ पर आमिर हमज़ा आपके पास है, हमज़ा ने तीन विकेट चटकाई है, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। नीचे आपको हर एक प्लेयर के स्टैट देखने को मिल जाएंगे, कोई भी नया प्लेयर आता है आप यहाँ पर आकर स्टैट देख सकते हो। अभी यहाँ पर हम टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं, इसमें भी थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन होने वाली है, वो कन्फ्यूजन मैं आपकी यहाँ पर दूर कर दूंगा कि भैया हाँ ये कन्फ्यूजन है तो कैसे हम क्लियर करेंगे इस कन्फ्यूजन को। अब यहाँ पर आप देखो प्लेयर्स और टीम्स आपके पास कौन कौन सी हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो भैया आपके पास एस नज़ीर और उवैस अहमद, उवैस अहमद बढ़िया परफॉर्म कर रहा है अभी के लिए। अभी जो आउट हुआ है वो हुआ है you Mushtaq, you Mushtaq out हो गया भैया, कैच पकड़ लिया है यहाँ पर शॉर्ट लेग में। अब यहाँ पर अगर हम बात करें आपके पास हसनाल यूसुफ डेथ में आकर बॉलिंग करवा रहा है, इसकी सिलेक्शन देख लो सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट। ट्राई करना अपनी ग्रैंड लीग में पक्का रखना इस प्लेयर को। पिछले मुकाबले में तो बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाया था, but still is a good pick, death में आकर आपको बॉलिंग करवा कर देगा। उसके बाद अगर मैं बात करूं हरून सली का आपके पास है जे इकबाल और ए तैमूर, ये तीन ही प्लेयर हैं, तीन प्लेयर को ही ट्राई कर सकते हो। अभी देखो वगैरह तो एम रियाज खेल नहीं रहा है अभी के लिए मुकाबला, डब्ल्यू बसरत को खिलाया गया है, बट वही वाली बात है कि इतना बढ़िया परफॉर्म कर पाएगा मुझे तो नहीं लगता। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपके पास ऑलराउंडिंग सेक्शन में असजद भट्ट हैं, यू मुश्ताक हैं, उसके बाद खालिद महमूद, और चौथा जो ऑप्शन है ना वो है भैया आयुल्ला असजा। तो ये प्लेयर आपके लिए बढ़िया है, बाबा बसरत को मत रखना। उसके बाद यहाँ पर टीउल रहमान बॉलिंग नहीं कर रहा है, बैटिंग कर रहा है। यहाँ पर मेरे हिसाब से ये प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पिछले मुकाबले में इसी टीम के खिलाफ बढ़िया परफॉर्म कर कर गया है। जकाउल्ला अभी के लिए खेल नहीं रहा है। असनाल मोहम्मद के ऊपर आप फोकस कर सकते हो अपनी small league, small grand league, grand league या स्मॉल लीग में। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ अली रज़ा आपके पास है, बट मैंने ट्राई नहीं करा है अली रज़ा को, मैं जो लेकर जा रहा हूँ भैया ए हमज़ा, वाई जावेद और यहाँ पर ए शहजाद। ए शहजाद के साथ एटलीस्ट मैं जा रहा हूँ, बट वो आपको देखकर चलना है कि ए शहजाद के साथ आप जाना चाहते हो या नहीं जाना चाहते हो। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो भैया जे इकबाल को भी आउट दे दिया गया है, वही फेक फील्डिंग जो फेक अपील वाली बात जो है ना भैया, जो मैं आपको आ, सचिन सुदर्शना की बता रहा था, डी मसूद ने भी वही करा है। वैसे शायद आउट नहीं था ये, आ, जो कुछ फील्डर्स के हिसाब से पता लग रहा है कि हाँ भैया शायद नहीं आउट था, बट यहाँ पर अंपायर के ऊपर प्रेशर डाल कर भैया दे दिया गया है आउट। तो मतलब ले लिया गया है आउट, दे तो क्या ही दिया गया है, ले लिया गया है आउट। और जे इकबाल हो गया ज़ीरो पर ही आउट। तो वही वाली बात है, fake fielding, fake fake appeal, fake appeal बहुत ज़्यादा देखी गई है, क्योंकि यहाँ पर वो नहीं है, थर्ड अंपायर नहीं है, तो वैसा कुछ है नहीं, तो देख नहीं सकते हैं कि मतलब अल्ट्रा एज नहीं है, तो अंपायर के ऊपर ही है सब कुछ। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सबसे पहली team Asjad Butt as a captain, vice captaincy यहाँ पर वाई जावेद, आराम से असजद भट्ट को एज अ कैप्टन रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एस नज़ीर, ए अहमद, फिर उसके बाद एच सलीक, फिर उसके बाद ए तैमूर, जे इकबाल, उसके बाद ए मोहम्मद, के महमूद, उसके बाद अली रज़ा और ए हमज़ा। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league, small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूं, कैप्टनसी यहाँ पर एस नज़ीर, यहाँ पर vice captaincy Khawar Mahmood, A Ahmed, फिर उसके बाद एच सलीक, ए तैमूर, फिर उसके बाद यहाँ पर जे इकबाल, फिर उसके बाद ए मोहम्मद, असजद भट्ट। उसके बाद अगर आप देखो तो भैया एम उमर आपके पास है, ए शहजाद आपके पास है और वाई जावेद आपके पास है। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। तीसरी और आखिरी टीम की अगर मैं बात करूं, कैप्टनसी दे रखी है वो दे रखी है असजद भट्ट, वाइस कैप्टनसी मुश्ताक को। यहाँ पर एक प्लेयर मेरे उसमें नहीं आ पा रहा है टीम में, मेन प्रॉब्लम क्या है, असजद भट्ट ही नहीं आ पा रहा है। तो वो अच्छा अच्छा तो यू मुश्ताक आउट नहीं हुआ था, हुआ कौन है आउट? हुआ आउट है भैया अहम, ये उवैस अहमद आउट हुआ था, वो जो कैच अभी हुआ है। तो असजद भट्ट तो, उस्मान मुश्ताक तो आउट ही नहीं हुआ है, तो वही वाली बात है। बट स्टिल मैं उस प्लेयर को रखना चाहता हूँ, मतलब ए उवैस अहमद को रखना चाहता हूँ, बढ़िया प्लेयर है, आप आराम से ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप देखो एच सलीक, ए तैमूर, जे इकबाल, उसके बाद यहाँ पर vice captaincy U Mushtaq, captaincy Asjad Butt, Khalid Mahmood, उसके बाद आयुल्ला, फिर उसके बाद ए हमज़ा आपके पास है, ए शहजाद, और यहाँ पर वाई जावेद। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league, small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।